नमस्कार साथियों, मैं ABHAY SINGH THAKUR एक बार पुनः आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने channel Om Pushp classes, a competition venture of science commerce academy Dharamshala में। विद्यार्थियों, आज ये reasoning के CALENDAR का दसवां लेक्चर आप सभी के बीच, और आज हम सीखेंगे कुछ, सीखेंगे तो क्या, पर जो पुराने लेक्चर अभी तक हमने देखे उन सभी को मिक्स करके कुछ मैंने क्वेश्चंस बनाए हैं, उन क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं। ठीक है बच्चा, तो चलते हैं आज के पहले प्रश्न की ओर। पहला प्रश्न आप सभी के बीच में, <clears throat> which is not a leap year, कौन सा लीप वर्ष नहीं है। अच्छा, इनमें से लीप वर्ष कौन सा नहीं है? तो बच्चों याद रखना, लास्ट के टू डिजिट लीजिए आप और उन दोनों लास्ट के टू डिजिट को चार से डिवाइड करके देखिए। अगर वो चार से पूर्णतया डिवाइड होते हैं तो आप बोलेंगे कि वो लीप ईयर है, और अगर नहीं होते तो वो लीप ईयर नहीं है। जैसे यहाँ पे 72 है, अब 72 को अगर फोर से डिवाइड करके देखो तो फोर वन जा फोर होते हैं, बच्चे कितने थ्री, टू तारी नीचे, फोर एट जा थर्टी टू, तो बच्चे ये पूर्णतया विभाग जो विभाजित है वो हो गया, तो ये लीप ईयर है। 21 को देखिए तो 21 को जब चार से डिवाइड करोगे तो चार पंजे बीस होते हैं, एक बच गया शेषफल। अगर रिमाइंडर वन है, पूर्णतया भाग नहीं हुआ तो ये लीप ईयर नहीं है। बारह है, बारह है, बारह आपको पता है लास्ट के डिजिट अगर बारह है तो चार से डिवाइड हो जाते हैं, चार तीन बारह, तो ये भी भाग हो गए। तो ये सी भी लीप ईयर है, डी भी लीप ईयर है, ए भी लीप ईयर है, सिर्फ बी जो है वो लीप ईयर नहीं है, तो बी इसका सही आंसर रहेगा। अगले प्रश्न में चले, question number two, which is a leap year, कौन सा लीप वर्ष है। अब देखो लास्ट में टू डिजिट है दोनों में, तो ये ट्रिक क्या रहती है, जब लास्ट में टू डिजिट हो तो आपने 400 से भाग करके देखना है, और अगर वो 400 से भाग हो जाता है तो लीप ईयर है, और नहीं होता तो लीप ईयर नहीं है। जैसे 1900 है, 1900 को 400 के साथ भाग करो, नहीं होता 400 चौका 1600, 300 बच गए, और 300 बच गए तो इसका मतलब ये नहीं है। कौन सा, कौन सा लीप वर्ष है? 2100 को देखो, 2100 को 400 से करोगे, चार सौ पंजा दो हजार, लीप वर्ष नहीं है, सौ शेषफल आ रहा है। अगला आपके पास ऑप्शन 1600, 1600 को लीजिए 400 के साथ, 400 चौका 1600, तो ये लीप वर्ष है क्योंकि रिमाइंडर आपका जीरो आ रहा है। लास्ट भी देख लेते हैं 2300 को करके, 2300 को 400 से करोगे तो 400 कितने जा, चार सौ पंजा दो हजार, और यहाँ पे 300 आपका शेषफल, तो ये भी लीप वर्ष नहीं है, तो ऑप्शन नंबर सी बिल्कुल सही रहेगा। चलते हैं तीसरे प्रश्न की ओर। इफ 18 जैन 1832, अच्छा 18 जनवरी 1832 को आपको शनिवार दिया है, तो आपने 13 अप्रैल निकालना है 1832 का, क्या होगा? देखिए इसको करने का सिंपल सा तरीका, करने के तरीके तो बड़े सारे हैं, पर पहले आप देखिए 18 को अगर जनवरी है तो 18 में से मैंने उस दिन भी आपको बताया कि 31 का जनवरी होता है, जनवरी महीना 31 का है, तो 31 में से 18 माइनस करिए, कितने बचे? 11 में से 3, और यहाँ एक में से, सॉरी दो में से एक, तो एक, तेरह, तेरह दिन बचे। और 13 आपको 7 से भाग करके देखो तो सात एकम सात होते हैं, तो बचे कितने बच्चों? 6 बचे। तो सैटरडे में 6 प्लस करोगे तो फ्राइडे आएगा, ये आपका दिन आ गया 31 जैन का। अब आपके आगे फेब देखनी है, फेब कब की होती है?
अगर बत्तीस की बात हो रही है अठारह सौ बत्तीस की तो बत्तीस से अठारह सौ बत्तीस से लीप ईयर तो ट्वेंटी नाइन की फेब होगी। इसके मार्च होता है, मार्च कब का होता है बच्चे? इकतीस का होता है। तो अगर इकतीस को फरवरी था जनवरी की तो उनतीस तक क्या होगा? देखो, अगर पहली की बात करें तो पहली फेब को रहेगी आपके पास सैटरडे, और इसमें सात प्लस करो, आठ फेब आ जाएगी। सात और प्लस कर लो, ऐसे नहीं करता तो सिंपल दूसरा तरीका कर लेते हैं, उनतीस वाला। उनतीस को सात से भाग किया, सात चौके अट्ठाईस होते हैं, एक बच रहा है तो एक दिन की बढ़ोतरी हुई होगी। तो सैटरडे से एक और कर लो, उनतीस को आपका संडे होगा। उनतीस तक पहुँच गए, अब इकतीस पहली जैन, पहली मार्च को कर लीजिए, पहली मार्च को मंडे होगा। पहली मार्च को मंडे है तो इकतीस को क्या रहने वाला है, इकतीस को सात से डिवाइड करके देखिए, सात चौके अट्ठाईस होते हैं, उनतीस तीस इकतीस तीन बचे। मंडे में तीन प्लस करो, ट्यूसडे वेंसडे थर्सडे, थर्सडे आपका होगा कब, इकतीस मार्च को। अब यहाँ से तेरह अप्रैल को जाना है, तो पहली अप्रैल को क्या होगा, पहली अप्रैल को बच्चे फ्राइडे ना, पहली अप्रैल को अगर फ्राइडे तो तेरह को डिवाइड करिए फिर से चार, सात से सात, सात एकम सात होते बच्चे छः। फ्राइडे में छः प्लस करो बच्चे, फ्राइडे में छः प्लस करोगे थर्सडे आएगा, तो वीरवार आपका सही उत्तर है। ठीक है, I hope clear हुआ होगा। अगले प्रश्न में चले, it was Sunday on first Jan तेरह सौ छः, what was the day on first Jan तेरह सौ दस। ये तो तरीका मैंने करवाया हुआ था। अगर फर्स्ट जैन है तेरह सौ छः है तो आपने निकालना है, दिन दिया हुआ है संडे। इसके आप थर्टी फर्स्ट दिसंबर पहुँच जाओगे कब, तेरह सौ छः का। इसके आप फर्स्ट जनवरी पहुँच जाओगे कब की बच्चों, तेरह सौ सात की। फिर आप इकतीस जनवरी पहुँच जाओगे कब की, तेरह सौ, तेरह सौ सात की। फिर आप पहली जनवरी में आइए कब की, पहली जनवरी तेरह सौ आठ की। फिर आप आइए इकतीस जनवरी, सॉरी इकतीस दिसंबर, जनवरी जनवरी चला हुआ हूँ मैं, इकतीस यहाँ पे भी दिसंबर कर लेना, ये फर्स्ट जनवरी तेरह सौ आठ, ये इकतीस दिसंबर तेरह सौ आठ। इसके बाद आएगी पहली जनवरी कब की, पहली जनवरी तेरह सौ नौ, और फिर आएगी इकतीस जनवरी दिसंबर तेरह सौ नौ, और फिर आता है पहली जनवरी कब की, तेरह सौ दस। ये निकालनी है। तो अगर तेरह सौ छः पहली जनवरी को संडे, आपको मैंने बताया कि अगर नॉर्मल ईयर है तो सेम डे कैरी करता है, लास्ट डे और फर्स्ट डे। अगला दिन फर्स्ट जनवरी का आएगा तो एक दिन बढ़ जाएगा मंडे, तेरह सौ सात फिर से नॉर्मल ईयर तो मंडे ही रहेगा। फिर आठ में आए तो पहले अगला दिन ट्यूसडे होगा, और दो हजार तेरह सौ आठ is leap year, अगर लीप ईयर तो एक दिन की बढ़ोतरी वेंसडे होगा, तो अगले दिन वेंसडे से बाद आता है थर्सडे, और ये तेरह फर्स्ट इकतीस को अगर नॉर्मल ईयर तो थर्सडे ही रहा होगा, और अगले दिन आपका फ्राइडे होगा। ये आपका आंसर है। ठीक है बच्चों, पुराने लेक्चर देखो, जो देखेंगे उनका बेसिक क्लियर होगा, ऐसे डायरेक्ट क्वेश्चंस नहीं होने वाले। It was the Sunday on 28 March उन्नीस सौ चौरानवे। अट्ठाईस मार्च उन्नीस सौ चौरानवे को आपको बताया गया है संडे है। What was the day on week 28 March but उन्नीस सौ निन्यानवे का पूछा आपसे।
ठीक है, अगर 28 मार्च उन्नीस सौ चौरानवे को संडे है तो 28 मार्च उन्नीस सौ निन्यानवे कैसे होगा? देखो, इसको करने का तरीका बड़े सारे, पर मैं सिंपल तरीका बताता हूँ। आप 28 करिए, मार्च का कोड क्या होता है? चार और चौरानवे, लास्ट के टू डिजिट लिखो नाइन्टी फोर प्लस उन्नीस सौ चौरानवे को अगर डिवाइड करोगे, उन्नीस सौ को डिवाइड करोगे चार सौ के साथ सात तो चार सौ चौका सोलह सौ होते हैं, तीन सौ आपका शेषफल बचता है। और अगर तीन सौ शेषफल है तो कोड आपका कोड आपका सबसे कम रहेगा ज़ीरो। तो यहाँ पे आप ज़ीरो पुट करके प्लस करिए क्या? लीप ईयर हो गया, सेंचुरी कोड हो गया, अब लीप ईयर करना है 94 94 का अगर डिवाइड करोगे आप किसके साथ फोर के साथ तो फोर वन जा फोर होते हैं फोर फोर टू जा एट होते हैं, बचा वन फोर नीचे, फोर थ्री जा ट्वेल्व तो बचे कितने? टू। तो टू बचे, आपको इससे कोई मतलब आपको मतलब इससे तो तेईस को तो पुट करो, सात से डिवाइड करो। तो ऐसे करके देखिए कि अगर संडे आ रहा है तब तो ठीक है, अगर संडे नहीं आ रहा, बढ़ घट रहा है तो जितना भी एक बढ़ रहा है या दो बढ़ रहा है उसके वैसे ही इसका निकालो, इसका निकाल करके उसमें भी प्लस माइनस उतना कर दो तो आपका आंसर आ जाएगा। इसका मैं चाहूँगा आंसर कि आप कमेंट बॉक्स में दें और ज़रूर बताएँ ताकि मुझे लगे कि आपने पढ़ा हुआ है कुछ। तो तब तक के लिए धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत, मिलेंगे नेक्स्ट लेक्चर में।